गोपालगंज पुलिस ने साइबर अपराधियों के खिलाफ लगातार कार्रवाई कर रही है। पुलिस ने साइबर अपराध से जुड़े जहां छह साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है, वहीं पुलिस ने साइबर अपराधियों के पास से दो लैपटॉप, दो टैब, 18 महंगे स्मार्टफोन, 11 सिम कार्ड और कई अन्य आपत्तिजनक सामान भी बरामद किया है। पुलिस ने यह कार्रवाई बरौली थाना क्षेत्र के एक मकान में किया है। गिरफ्तार अपराधी गोपालगंज और सिवान जिला के रहने वाले हैं। एसपी सवर्ण प्रभात ने बताया कि इंडिया में ऑनलाइन गेमिंग ऐप महादेव प्रतिबंधित है। उन्हें लगातार सूचना मिल रही थी कि कुछ साइबर अपराधियों के द्वारा इस गेम के जरिए भोले भाले लोगों को निशाना बनाया जा रहा है, उनसे ठगी की जा रही है। इसी इनपुट पर नगर थाना पुलिस के द्वारा छापामारी की गई। बरौली थाना क्षेत्र के कमरे से छह साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार किया गया अपराधियों में तीन अपराधी सिवान जिले रहने वाले हैं, जबकि तीन अपराधी गोपालगंज के के रहने वाले हैं। एसपी स्वर्ण प्रभात ने बताया कि गिरफ्तार किए गए अंतर्राज्यीय साइबर अपराधियों के पास से दो लैपटॉप एवं दो टैब बरामद किया गया था। इसके अलावा 18 मोबाइल फोन, 9 चार्जर, 11 सिम कार्ड, दो इंटरनेशनल सिम कार्ड, एक पासपोर्ट, कई बैंकों के passbook, Aadhaar card, PAN card, cheque book सहित अन्य चीजें भी बरामद की गई है। जिस मकान में साइबर अपराधी रहते थे, उस मकान मालिक के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। एसपी ने बताया कि साइबर अपराधियों के इस बड़े गिरोह के खुलासा के बाद बरौली एवं मोहम्मदपुर थाना पुलिस को दस हजार रुपया से पुरस्कृत भी किया जाएगा। बता दें कि गोपालगंज पुलिस ने दो दिन पूर्व भी 12 साइबर अपराधियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
पुलिस के द्वारा साइबर अपराधियों पर एक बार फिर से बड़ी कड़ी कार्रवाई की गई है और इसमें कुल छः साइबर अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इसमें से तीन साइबर अपराधी गोपालगंज जिले के रहने वाले हैं और तीन साइबर अपराधी जो हैं सीवान जिले के रहने वाले हैं और इनसे पूछताछ पुलिस ने किया है और पूछताछ में उन्होंने बताया है कि ऑनलाइन गेमिंग ऐप के सहारे ये भोली भाली जनता को स्कैम करते थे, उन्हें धोखे में लेकर अपने जाल में फंसाकर उनसे धोखाधड़ी कर उनके पैसे अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कराते थे। इनके पास से काफ़ी भारी संख्या में मोबाइल, लैपटॉप और एटीएम कार्ड इत्यादि बरामद किए गए हैं और इनके पास से करीब चार लैपटॉप, अठारह मोबाइल सेट और एटीएम कार्ड्स और भारी संख्या में सिम कार्ड बरामद किए गए हैं। इनसे पूछताछ किया गया है। इनके गिरोह में शामिल और भी जो लोग हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस लगातार छापेमारी कर रही है और इन सभी लोगों को गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय में अग्रसारित किया जा रहा है।
इनके कोई आपराधिक इतिहास भी है?
इनका आपराधिक इतिहास अभी खंगाला जा रहा है। ये पूर्व से भी साइबर अपराध की दुनिया में सक्रिय रहे हैं। इनका आपराधिक इतिहास होगा, इस, इसको खंगाला जा रहा है पुलिस के द्वारा।
सर पुलिस टीम को
पुलिस टीम को इसमें नकद राशि से पुरस्कृत किया जाएगा प्रशस्ति पत्र के माध्यम से।
Audio Jungle. Audio Jungle.